CLAT 23 के कट ऑफ्स क्या थे और किस रैंक तक NLUs अलॉट हुए थे, किस Categorywise अगर हम देखें general, E W S, S C, S T, O B C Categorywise क्या कट ऑफ्स हैं, तो ये ऑफिशियल कट ऑफ्स हैं, एक्सपेक्टेड नहीं है। जो CLAT 23 का जो एक्चुअल कंसोर्टियम ने जो NLUs को कॉलेज अलॉट किए थे, ये वो डाटा मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ आज की वीडियो में, जिससे आपको क्लैरिटी हो जब आप CLAT 24 में NLUs में एडमिशन लेना चाहते हो और जो भी आपके स्कोर आ रखा है आपको एग्जैक्ट क्लैरिटी मिल जाएगी कि हमारा लास्ट ईयर स्कोर क्या था, लास्ट ईयर रैंक क्या थी, इस बार हम किस कॉलेज को किस रैंक तक एक्सपेक्ट कर सकते हैं। मेनली आज की वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम Akansh Jain है, मैं HNLU Raipur से हूँ और आप देख रहे हैं CLAT Mentorship Program के इस यूट्यूब चैनल पर। ये पर्टिकुलर वीडियो पिछले कुछ सालों में हमने हज़ारों बच्चों को हेल्प किया NLUs में जाने में और अदर लॉ स्कूल्स जाने में, और आगे भी करते रहेंगे और होपफुली वीडियो भी आपको हेल्प करेगा। तो प्लीज़ मेक श्योर आप इस वीडियो को सब्सक्राइब, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और शेयर विद एवरीवन जिन्हें जानना है CLAT 23 में NLUs कहाँ तक गए थे। जब हम एक्सपेक्टेड कट ऑफ्स की बात करते हैं, हो सकता है कोई कट ऑफ्स आपको ज़्यादा लग रहे हों कि सर इस कोचिंग के कट ऑफ्स तो बहुत हाई हैं, इस कोचिंग के कट ऑफ्स लो हैं। छोड़ दीजिए सब कट ऑफ्स को साइड में, एक्चुअल क्लैट के पेपर को सामने रखिए, 23 के एक्चुअल कट ऑफ्स को सामने रखिए और आपको लगता है, देखिए 23 का जो क्लैट का पेपर था वो मॉडरेट था, it was moderate paper, not tough paper. तो मॉडरेट पेपर उसके कट ऑफ। अब अगर ये पेपर आसान लगता है आपको, हाँ 23 का पेपर को अगर हम कंपेयर करें 24 से तो वो टफ था, ये मॉडरेट से आसान पेपर था। अब आसान था तो कट ऑफ थोड़े हाई जा सकते हैं। तो जो भी मैं आपको मार्क्स बताऊंगा रैंक वाइज एंड ऑल, आप उसमें 5 से 6 मार्क्स अपनी अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से पुश ऐड कर लीजिएगा और उससे आप 24 में किस स्कोर पे क्या कॉलेज मिलेगा उसको लेके आपको बहुत ज़्यादा क्लैरिटी हो जाएगी। Make sure before I start the video, नीचे मैंने CMP के काउंसलिंग व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप के लिंक दिए हैं, उनको आप ज्वाइन करिए, because CLAT counselling की vacancies and sponsored spot round और क्लैट की 5 राउंड ऑफ काउंसलिंग के अलावा अदर लॉ स्कूल्स जब स्लेट के निर्मा इन सब के फॉर्म्स आएंगे उन सब का अपडेट एक ही ग्रुप पर आएगा जो कि CMP का काउंसलिंग ग्रुप है। नीचे मैंने ग्रुप दिया है, आप मुझे टेक्स्ट करिएगा व्हाट्सएप की सर I am CLAT 24 का एस्पिरेंट, मैं आपको इन सारे व्हाट्सएप ग्रुप पे ऐड कर दूंगा। साथ में आप मुझे अपना स्कोर भी भेजिएगा so that I can tell you last year किस रैंक पे कौन सा कॉलेज गया था, जिससे आपको क्लैरिटी हो। और क्लैरिटी सिर्फ रैंक ही ना हो, क्लैरिटी आपको हो कि वैकेंसी में कहाँ तक मिल सकता है। वैकेंसी लेट आती है तो हम अभी से मान के ना बैठे कि कॉलेज मिलेगा ही नहीं। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए अब अगर हम लास्ट ईयर के मार्क्स की बात करें तो लास्ट ईयर अगर 99 मार्क्स पे समवेयर 100 रैंक थी। अगर लास्ट ईयर 23 का देखें तो 85 मार्क्स पे 500 रैंक थी, 78 मार्क्स पे 1000 कुछ रैंक बनी थी, 74 का जो स्कोर था उस पर 1500 रैंक थी, 67 का जो स्कोर था उस पर 2000 रैंक बनी थी। अब 64 का अगर हाँ 64 का अगर हम बात करें तो 64 का जो स्कोर था उस पर 3000 रैंक थी। अगर हम और नीचे आते हैं 56 के स्कोर पे 5000 रैंक बनी थी, 43 के स्कोर पे 10,000 और इसके नीचे अलग अलग रैंक थी, वो नीचे आप शो कर सकते हो। तो 10,000 तक मैंने आपको बताया।
43 marks 10,000 rank. अगर हम ऐसे tier one, tier two, tier three college की देखें तो मोस्टली एनएलएस क्लोज हो गया था 97.5 से ऊपर, राइट। टीयर वन कहाँ अलॉट होता है? टीयर वन एनएलयू आपको अलॉट होता है 550 रैंक तक। लास्ट ईयर 550 जो रैंक थी उस पर 84 कुछ मार्क्स थे। तो अगर आपको लगता है कि सर इस पर आसान था तो 84 में आप अगर लगता है कि सर चार पाँच मार्क्स, चार पाँच मार्क्स ऐड कर लीजिए, आप इस बार के कट ऑफ तक पहुंच सकते हैं, राइट। अब आ जाते हैं जनरल कैटेगरी के डिस्कशन पे। पहली चीज़ है जनरल कैटेगरी को एनएलएस जो अलॉट हुआ था लास्ट ईयर वो 97 मार्क्स पे 115 रैंक के साथ अलॉट हुआ था, फर्स्ट। सेकंड, टॉप सिक्स जो एनएलयू अलॉट हुए थे वो 86 के मार्क्स पर विथ 462 रैंक पर अलॉट हुए थे। <clears throat> क्लियर है? नेक्स्ट, टॉप टेन जो एनएलयू अलॉट हुए थे वो 76 मार्क्स पे अलॉट हुए थे विथ 1200 रैंक। और लास्ट जो एनएलयू अलॉट हुआ था वो 64 मार्क्स पे अलॉट हुआ था विथ 3000 रैंक। ये अलॉटमेंट पांच लिस्ट आती है ना, फिफ्थ लिस्ट के हिसाब से बता रहा हूँ मैं। इसके बाद वैकेंसी भी आई थी। जब वैकेंसी आई थी जनरल कैटेगरी वाले बच्चों के लिए तो एनएलएस थोड़ा सा और नीचे, एक आध मार्क्स नीचे, क्योंकि उतना सीट्स खाली नहीं होती तो not much change, but top six NLU में 85 मार्क्स तक 500 रैंक तक आपको G N L U Gandhinagar allot हो गया था। इसके बाद अगर टॉप टेन एनएलयू की बात करें, टॉप टेन एनएलयू फिफ्थ लिस्ट में 1200 रैंक तक अलॉट हुए थे और जैसे ही वैकेंसी आई ये 300 रैंक बढ़ के 1550 रैंक तक एनएलयू उड़ीसा अलॉट हुआ था आपको। समझ आ गया ये। और अगर हम और नीचे जाएं, लास्ट एनएलयू से कोई भी एनएलयू चलेगा, लास्ट एनएलयू की अगर हम बात करें, लास्ट एनएलयू लास्ट ईयर टेन से ट्वेल्व थाउजेंड रैंक तक अलॉट हुए थे और इस पर जो मार्क्स थे वो फोर्टी, फोर्टी थ्री, फोर्टी फोर का स्कोर था। समझ आया, जनरल कैटेगरी का है। तो अगर इस बार का आप देखने जाओ तो हर एक में टू, जैसे एनएलएस में टू थ्री मार्क्स ऐड कर दो। तो मैं जब सीएमपी कट ऑफ निकाल रहा था मैंने यही तो किया कि sir last year NLS Bangalore 97 marks पे गया था, इस बार कट ऑफ थोड़ा हाई है, तीन चार मार्क्स ज़्यादा जाएगा, हंड्रेड को रखते हैं। Last year top six NLUs close हो गए थे एटी सिक्स के मार्क्स पे, कट ऑफ थोड़ा सा हाई है, फाइव सिक्स मार्क्स ऐड करते हैं, नाइन्टी, नाइन्टी टू के रेंज तक इस बार कट ऑफ जाएगा। अगर हम टॉप टेन की बात करें, लास्ट ईयर सेवेंटी सिक्स के मार्क्स पे मिला था, इस बार थोड़ा सा ज़्यादा, तो 82, 83, 84 ये जो रेंज होगी इस पर टॉप टेन एनएलयू अलॉट हो जाएंगे। तो ऐसे करके आप कॉलेजेस फिगर आउट कर सकते हैं। जनरल कैटेगरी में भी लास्ट एनएलयू लास्ट ईयर फोर्टी कुछ मार्क्स किया था, इस बार कम से कम फिफ्टी से सिक्सटी जो मार्क्स का रेंज है, फिफ्टी से सेवेंटी मान लीजिए, इस पर्टिकुलर मार्क्स के रेंज में आपको सी एन पटना अलॉट होगा, इस रेंज में न्यूट्रल रांची अलॉट होगा, आपको सिलवासा अलॉट होगा, सोनीपत अलॉट होगा, आपके लिए एच शिमला अलॉट होगा, आपको एम एल औरंगाबाद अलॉट होगा और ऐसे काफ़ी सारे विशाखापट्टनम, ये सारे जो टीयर थ्री कॉलेजेस हैं ये वैकेंसीज में इस मार्क्स के रेंज में अलॉट होंगे लास्ट ईयर की तरह। अब आते हैं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी पे। अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से आते हो Last year NLS Bangalore 84 marks पे 500 समथिंग के रैंक से अलॉट हुआ था। टॉप सिक्स एनएलयू अगर जाना चाहते हो तो लास्ट ईयर 76 मार्क्स और 1210 रैंक तक जीएनएलयू अलॉट हुआ था। इसके बाद नीचे आए टॉप टेन में जो एनएलयू उड़ीसा कॉलेज था वो 71 मार्क्स पे अलॉट हुआ था with 1800 rank. Not NLU Orissa, it was RGL Patiala. एक चीज़ ध्यान रखना, अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से हो तो आपके आरजीएल पटियाला की जो सीट्स हैं, पंद्रह से बीस सीट्स हैं, ये कंसोर्टियम फिल नहीं कराएगा, ये उनका खुद का नोटिफिकेशन आता है और क्लैट दिसंबर के बाद कभी भी नोटिफिकेशन आ सकता है, दो दिन के लिए नोटिफिकेशन ओपन रहता है, आप अप्लाई कर देंगे आपको मिल जाएगा। Same H P N L Shimla का जो ई डब्ल्यू एस की सीट्स हैं, लास्ट ईयर उन्होंने अलग से नोटिफिकेशन निकाल के फिल की थी, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा। लास्ट ईयर बाईस हज़ार रैंक तक सी एम पी का एक बच्चा था, उसको अलॉट हुआ था ई डब्ल्यू एस में। क्यों? क्योंकि बाकी लोगों ने देखा ही नहीं था। हमारा जो सी एम पी काउंसलिंग जो बैच का ग्रुप था, हमने उस पर वैकेंसी अपडेट की थी। He got the idea and he applied, क्योंकि कम टाइम मिलता है, so you have to take the chance. OBC और वैकेंसी में अगर हम बात करें, लास्ट कॉलेज जो हम बात करें थर्टी सिक्स हंड्रेड मार्क्स तक अलॉट हुआ था ई डब्ल्यू एस में, और वैकेंसी में six to eight thousand marks तक, जैसे डी एन एल जबलपुर हो गया, सिक्स थाउजेंड रैंक तक ई डब्ल्यू एस में अलॉट हो जाता है। अब आगे चलें, अब हम ओबीसी कैटेगरी की बात करते हैं। Last year NLS Bangalore 78 marks पे, 78.5 मार्क्स पे अलॉट हुआ था ओबीसी कैटेगरी में, रैंक थी 983। इस बार पाँच छः मार्क्स जोड़ दीजिए, इस बार 83 84 पे अलॉट हो जाएगा, राइट। अब टॉप सिक्स एनएलयू की अगर हम बात करें तो 70 मार्क्स पे अलॉट हुआ था आपको ओबीसी में, 1900 रैंक चाहिए पड़ती है जीएनएलयू के लिए। टॉप टेन एनएलयूज में सिर्फ एचएनएलयू में है जो ऑल इंडिया सीट्स अलॉट करता है, तो उसमें 2100 रैंक और 68 मार्क्स पे गया था, और कोई भी लास्ट एनएलयू 58 मार्क्स पे अलॉट हुआ था 4500 रैंक ओबीसी कैटेगरी में, है ना। इसके बाद जब वैकेंसी की बात करते हैं तो वैकेंसी में 10 से पंद्रह हज़ार रैंक तक आपको ओबीसी का अगर सीट्स आती हैं आपको आसानी से वैकेंसी में अलॉट हो जाती हैं। लास्ट ईयर तो अलॉट हो गई थी। अगर आप एससी कैटेगरी से आते हो तो एससी कैटेगरी में लास्ट ईयर जो एन एल एस आई बैंगलोर था वो 66 मार्क्स पे अलॉट हुआ था 2600 रैंक के साथ। तो यहाँ पे रैंक इंपॉर्टेंट हो जाती है। आई थिंक वेरी सून और I think आप सबका क्लैट की रैंक आने वाली है, उससे आपको क्लियर हो जाएगा कि सर रैंक चेंज नहीं होती है, मार्क्स ऊपर नीचे हो सकते हैं, रैंक तो होती रहेगी, सीट्स तो होती रहेगी ना। तो अगर आपकी रैंक इसके अराउंड आती है, वेरी हाई चांसेस कि आपको कॉलेजेस अलॉट हो जाएंगे। एन एल एस आई बैंगलोर जो एस सी कैटेगरी से अलॉट हुआ था वो 2600 रैंक पे अलॉट हुआ था। टॉप सिक्स एन एल जो अलॉट हुए थे एस सी कैटेगरी से वो 54 मार्क्स पे 5700 रैंक पे अलॉट हुए थे। अगर टॉप सिक्स एन एल की बात करो, टॉप टेन एन एल की, वो 46 मार्क्स पे 9000 रैंक के साथ अलॉट हुए थे एस सी कैटेगरी में। और लास्ट एन एल यू आपको 12000 रैंक पे 40 मार्क्स के साथ आसानी से अलॉट हो जाएगा। और वैकेंसी में आपको जो सीट्स अलॉट होंगी वो 15 से बीस हज़ार मार्क्स तक होंगी और मार्क्स आपको रैंक तक होंगी, मार्क्स आपको 30 चाहिए पड़ेंगे। अब बची दो कैटेगरी, एस टी कैटेगरी में अगर एन एल एस बैंगलोर जाना चाहते हो तो लास्ट ईयर 56 मार्क्स पे एन एल एस आराम से मिल गया था। इस बार थोड़ा और जोड़ लीजिए 65 70, नॉट मच राइट। अब और रैंक थी 5000, एनएलएस की टॉप सिक्स एनएलयूज की जो रैंक थी एसटी कैटेगरी के लिए it was ten thousand ten thousand के रैंक तक अलॉट हुआ था। दूसरा, तीसरा टॉप टेन एनएलयूज जो हैं, टॉप टेन एनएलयूज थर्टी थ्री मार्क्स पे नाइनटीन थाउजेंड रैंक के साथ, और लाइक नाइनटीन के सेवनटीन थाउजेंड समथिंग रैंक थी, थर्टी थ्री मार्क्स पे अलॉट हो गया था। और last NLU ST category में लास्ट ईयर मिला था ट्वेंटी एट मार्क्स पे विथ ट्वेंटी थाउजेंड रैंक, और वैकेंसी में तो और नीचे भी जाता है। लास्ट है पीडब्ल्यूडी कैटेगरी, एनएलएस अलॉट हुआ था फिफ्टी सेवन मार्क्स पे, राइट, फाइव थाउजेंड समथिंग रैंक से। टॉप सिक्स अलॉट हुए थे थर्टी मार्क्स से, रैंक थी आपकी ट्वेंटी थाउजेंड, टॉप टेन का डाटा अवेलेबल है नहीं। और लास्ट एनएलयू जो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में मिला था that was H P Shimla, वो मिला था फोर्टी वन थाउजेंड रैंक से, और मार्क्स उस पर बने थे फाइव मार्क्स। तो ये था, हमने Categorywise समझ लिया। अब इसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ अब आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि यहाँ पे पॉज दिस वीडियो एंड आपका जो क्लैट का स्कोर है, काफ़ी सारे बच्चों ने मुझे लास्ट जो हमने वीडियो भेजा था थर्टीन थाउजेंड बच्चों ने उसको देखा कट ऑफ को लेके, and majority of them find it relatable. Simple है, क्लियर आइडिया है। एनएलएस जाना चाहे तो नाइन्टी नाइन, वन जीरो टू, वो जो मैंने स्कोर दिया है फर्स्ट लिस्ट का स्कोर है, वो फर्स्ट लिस्ट का अलॉटमेंट, तो फिफ्थ लिस्ट तक उस स्कोर में थोड़ा सा गैप आ जाएगा। जैसे मैंने एनएलएस बैंगलोर का वन जीरो वन समथिंग का कट ऑफ है, राइट, तो उसमें आप नाइन्टी एट से वन जीरो वन लेके चलिए। हमने टॉप सिक्स का स्कोर क्या है नाइन्टी थ्री समथिंग, तो नाइन्टी से नाइन्टी थ्री लेके चलो, तो ये सब रेंज में क्लोज होगा। इसके बाद जब हमने टीयर थ्री एनएलयू की, टीयर टू टॉप टेन एनएलयू की बात की है एटी सिक्स मार्क्स, तो आप रेंज लेके चलो एटी फोर से एटी एट मार्क्स, तो ये रेंज होगी आपकी। नीचे के एनएलयू सेवेंटी, तो आप सिक्सटी सिक्स से सेवेंटी लेके चलो, ऐसे इसी कैटेगरी के रेंज में अलॉट होंगे। मेक श्योर पहला, अगर आपने मुझे व्हाट्सएप पे टेक्स्ट किया है, बाय चांस मैंने एटी परसेंट नाइन्टी परसेंट बच्चों को रिप्लाई कर दिया, डिटेल वॉइस नोट भेजा है, बाय चांस आपको रिप्लाई नहीं आया है, एक और टेक्स्ट कर दो sir kindly reply, sir kindly reply, या कुछ भी डॉट रख दो पेन, तो वो मैसेज मेरे ऊपर ऊपर आ जाएगा, क्योंकि कई बार टेक्स्ट काफ़ी ज़्यादा आते हैं तो वो मिस हो जाता है। नहीं तो रिप्लाई नहीं आया तो कॉल कर लीजिए, नीचे नंबर शो हो रहा है, दिन के सौ कॉल आते हैं, बट एट्टी बच्चों से तो मैं बात कर ले रहा हूँ कम से कम, जो बीस बच्चे हैं तो मैं बाद में टेक्स्ट में बात कर लेता हूँ। तो मेक श्योर अगर आपको क्वेरी हो, पेरेंट्स अगर आप टेक्स्ट कॉल आप कर सकते हो। अब ये जब आप मुझे टेक्स्ट करेंगे तो मैं आपको लास्ट डे के कट ऑफ भी भेज दूंगा Categorywise, जो मैंने अभी शेयर किया ना पूरा चार्ट शीट। और आप सर मैं यूपी से आता हूँ, मैं डोमिसाइल के साथ ओबीसी भी है, वो कट ऑफ भी तो बन सकते हैं ना, वो थर्टी सेवन हंड्रेड रैंक बनती है। लास्ट ईयर थर्टी सेवन हंड्रेड रैंक का मतलब सिक्सटी समथिंग मार्क्स थे, इस बार सिक्सटी फाइव सिक्सटी एट होगा। तो वो जब आप कैटेगरी वाली भी भेजोगे कि मुझे मैं यूपी में ओबीसी हूँ या मैं बिहार में एससी कैटेगरी, वो भी मैं आपको एक डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा। सर आप मुझे टेक्स्ट करेंगे तो मैं आपको एनआरआई स्पॉन्सर्ड के लास्ट ईयर कट ऑफ क्या कहते हैं, I tell you that as well, because NRI sponsored के जब आप कट ऑफ्स की बात करते हैं तो वो भी हर साल चेंज होते हैं, यानी स्पॉन्सर्ड के जो कट ऑफ्स हैं वो और वैकेंसी के कट ऑफ्स होते हैं, I share it with you as well, है ना। साथ में मैं आपको काउंसलिंग ग्रुप में ऐड कर दूंगा। अब एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ, लास्ट ईयर <clears throat> देखिए वैकेंसीज की अगर हम कट ऑफ की बात करें तो लास्ट ईयर 40 से 60 जो मार्क्स था, मैंने बताया लास्ट ईयर 40 से 60 मार्क्स में एच में शिमला, असम, जबलपुर, औरंगाबाद, सिलवासा, एनजीएस का B S C L L B, NUSL Ranchi close हो गए थे, राइट। अगर हम एनआरआई स्पॉन्सर्ड कैटेगरी की बात करें तो अगर एनआरआई स्पॉन्सर्ड की कैटेगरी की बात करें तो एनएलयू जोधपुर 1400 से 1600 तक, समझ आ गया। अगर हम जीएनएलयू की बात करें 2500 रैंक तक, अगर हम 2500 रैंक का पता है 65 मार्क्स। अगर हम एनआई स्पॉन्सर्ड में बात करते हैं एनएलआई भोपाल की 8000 रैंक तक 45 मार्क्स पे एनएलआई भोपाल अलॉट हुआ था। हम एनयूजेएस कोलकाता की बात करें two to three thousand rank, मतलब 65 मार्क्स तक। इसके बाद हम आमनेलू की बात करें तो 4000 से लेकर 8000 रैंक तक, ये भी 50-60 के मार्क्स में एनआई स्पॉन्सर्ड मिल गया था। और एनएल उड़ीसा 4000 से शुरू होकर 8000 रैंक तक जाता है एनआई स्पॉन्सर्ड में। तो आपको अगर एनआई स्पॉन्सर्ड से जाना चाहते हो तो वहाँ भी आपको वो। और सरप्राइजिंग है 2021 में एक बच्चा था, वो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था, CMP का स्टूडेंट था। मैंने उसको टेक्स्ट किया, मैंने कहा आपने एनआई स्पॉन्सर मार्क किया है? He said sir आपने तो मार्क करने कहा था। इसलिए मैं कहता हूँ, आपको समझ आया क्यों हर किसी को मार्क करके छोड़ देना चाहिए। अब हमारी जब रैंक आएगी उसको यूज़ करना नहीं करना हमारे हाथ में है, किसी और हमारे हाथ में, हमें यूज़ करना करेंगे, नहीं करना नहीं करेंगे। तो इसलिए मार्क करके छोड़ दीजिए। अब एक बच्चे का 45,000 रैंक आई थी, वो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था। मैंने उसको टेक्स्ट किया कि बड़ी एन आई स्पॉन्सर भर दो, सर भैया होगा नहीं होगा? मैंने कहा नहीं होगा तो पैसे मैं दे दूंगा फॉर्म के, 3000 फॉर्म का फीस था। He applied, he got the call, उसने डॉक्यूमेंट्स पे अरेंज कर लिए, उसने फीस भी पे कर दी और 45,000 रैंक और हार्डली 6-8 मार्क्स से 10 मार्क्स उसके होंगे, उसको डी एस एन यू मिला। टीयर 3 लग रहा है ना, बट उस बच्चे के लिए तो बेटर है जो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में था, उसके तो एन एल यू मिल गया ना, और उस मार्क्स में मिला जो नहीं मिलना चाहिए था। और then he said, he told me कि सर मैंने एन उड़ीसा भी अप्लाई किया था, मेरा लिस्ट में नाम आ गया था, मतलब जो वे-, वेटिंग में, क्योंकि बहुत सारे एन आई स्पॉन्सर्ड में 8 लिस्ट आती हैं। क्यों? क्योंकि बहुत सारे बच्चे एडमिशन ले तो लेते हैं, डॉक्यूमेंट्स अरेंज नहीं कर पाते या तो फीस पे नहीं कर पाते, उनके एडमिशन कैंसिल हो जाते हैं, उस कारण से मौके मिलते रहते हैं। ऐसे ही वैकेंसी में होता है, जहाँ थोड़ा सा भी माइन्यूट चांस लग रहा है अप्लाई कर दीजिए, थोड़ा सा भी माइन्यूट चांस लग रहा है आप स्पॉट राउंड में चले जाइए बोरिया बिस्तर लेके, क्योंकि क्या पता बच्चे आए ना और आपको मिल जाए। वैकेंसी कैसे काम करती है, एन उड़ीसा की अगर 5 सीट आती हैं और बच्चों को नहीं पता चला, किसी में 5000 10,000 रैंक वाले बच्चे ने बात की, तो रूल तो यही कहता है कि उनको अलॉट हो जाना चाहिए। 2021 में हुआ था एनयूएस कोलकाता के साथ। डोमिसाइल में कितना मार्क्स आता है? 300, 200 कैटेगरी, मतलब जनरल कैटेगरी रैंक। 2021 में 900 समथिंग रैंक पे एक बच्चा ने अप्लाई कर दिया randomly, he got that college because और बच्चों ने जो अप्लाई किया था उनकी रैंक कम थी। तो स्पॉट राउंड जो वैकेंसी राउंड होती है वो नॉर्मल काउंसलिंग नहीं, कम रैंक पे भी कॉलेज अलॉट होते हैं। तो उस चीज़ के लिए बहुत ध्यान रखना, कॉशियस है ना। और To help you out with this counselling batch में आपके लिए वैकेंसीज का, स्पॉट राउंड का, सारे कॉलेजेस के एडमिशन, जब कम रैंक पे भी कॉलेज मिलेंगे, अब 9000 रैंक पर अगर किसी को एडमिशन मिल रहा है, मतलब बीच के जो रैंक थे 4000, 5000, 6000, उन्होंने अप्लाई ही नहीं किया, वो अप्लाई करते उनको भी मिल जाता। एग्जाम्पल देता हूँ सर, टॉप टेन एन जाना है मेरे को, जा सकते हो। अगर आपके रैंक 2000 तक भी है, 2000 रैंक का मतलब लास्ट ईयर 65 मार्क्स था, 65 70, इस बार 75 मार्क्स होगा। स्कोप इसलिए है, हो सकता है आपको नॉर्मली अलॉट ना हो, बट वैकेंसी में आपको चांसेस, आप देखिए 1200 रैंक फिफ्थ लिस्ट में गया था एन उड़ीसा, 1550 तक कैसे जा सकता है, मतलब बीच में साढ़े तीन सौ बच्चे थे और सीट से 220 आई थी, 20 सीट्स आई थी, क्योंकि 1300 1400 रैंक वाले बच्चों ने अप्लाई ही नहीं किया था। जब हमने ग्रुप पे अपडेट किया कि हमारे कुछ बच्चों को जो CMP के बैच के बच्चे थे उनको जब अलॉट हुआ, then they got to know कि अच्छा वैकेंसी भी आई थी, अप्लाई भी करना था, लास्ट डेट भी थी। सो ये चीज़ें आपको मिस्टेक नहीं करनी। कई सारे बच्चों ने 9000 रैंक के साथ एक लोकल प्राइवेट कॉलेज में गए, जब उनको औरंगाबाद मिल सकता था, हिमाचल प्रदेश मिल सकता था। 6000 रैंक के साथ एक बच्चे ने निरमा ले लिया, उसको नागपुर मिल सकता था, यानी नागपुर, दूसरा रांची मिल सकता था, डी एस एन एल मिल सकता था। तो ये जो कॉलेज मिलते हैं इनको आप मिस मत करिए, and will make sure, because ये वैकेंसीज एक दिन के लिए आती हैं, दो दिन के लिए आती हैं, और आप अप्लाई करते तो ठीक है, और एक ही बार आती हैं। जी एन एल यू कहता है कि आप एक ही बार अप्लाई करिए, आगे हम इन्हीं बच्चों को कंसिडर करेंगे, फ्रेश वैकेंसी नहीं निकालेंगे। और हर NLU में 250 से 300 वैकेंसीज आती हैं और हर बच्चा उन सीट्स को क्लेम करने के लिए एलिजिबल होता है, <clears throat> डिजर्व करता है। लास्ट सिलवासा, जी सिलवासा में 12,000 रैंक तक वैकेंसी आई, 12,000। एन यू एस कोलकाता B S L L B नया कोर्स आया था, ज़्यादा बच्चों को पता नहीं था, हमने उसमें ग्रुप पे अपडेट करके कितने सारे बच्चों को 10,000, 8,000, 9,000 पे भी वैकेंसी में कॉलेज मिले हैं। वो अट्ठाईस सौ उनतीस सौ तक तो नॉर्मल अलॉट हो गया था। तो इसलिए हमारा जो भी स्कोर है, अच्छा है बुरा है, हमें यहाँ कॉशियस रहना पड़ेगा। जो टीयर टू जा रहे हैं, जिनकी रैंक 500 से 800 होगी, उनको एक्टिव रहना पड़ेगा कि जी एन एल यू में वैकेंसी आएगी, एन एल आई भोपाल में वैकेंसी आएगी, क्योंकि इस बार एन एल एस बैंगलोर की सीट्स बढ़ी हैं, राइट। जब सीट्स बढ़ती हैं तो आप सबको मौके क्रिएट होते हैं, ये मौके हमें छोड़ने नहीं पड़ते। तो आई रिक्वेस्ट एवरीवन, आप सबको CMP का जो काउंसलिंग बैच है, थाउजेंड पीस का बैच है, but the value which we can add is huge, ठीक है। So everyone should join this batch. नीचे मैंने whatsapp नंबर दे रखा है, मेरा कॉलिंग नंबर भी दिया हुआ है। आपको लग रहा है कि उतना रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, जब हाँ से कॉलेज चला जाएगा, है ना, because why am requesting, because मैं रैंडमली 200-300 बच्चों को गाइड करता हूँ ना, तो हम रैंडमली अगर हम ग्रुप पे ऐड करेंगे 5000 बच्चे होते हैं, अगर हर बच्चे को बताए कि वैकेंसी आई हो तो हर बच्चे को कॉलेज अलॉट हो गए नहीं, अनफेयर है थोड़ा सा, बट है। अगर कोई भी नोटिफिकेशन वैकेंसी का कोई जनरल ग्रुप पर आ रहा है जिसमें 500, 1000, 10,000 बच्चे हैं, तो बहुत हाई चांस है आपको मिलेगा ही नहीं। तो आपको एक्सक्लूसिव ही इन्फॉर्मेशन मिलती है, तभी आप अप्लाई कर सकते हो। Very fair.
That that's how it works. तो उसके एक्सेस के लिए आपको लग रहा है thousand rupees is not good, then don't take, but I request everyone to take if you are serious. I think parents are watching it, they know कि this value of this thing, वो चीज़। और कई सारे बच्चे बहुत सारे कॉलेज में फ़ीस फंसाएंगे, मतलब गलत कॉलेज ले लिया, फीस दे दी, रिफंड नहीं हो रहा, तो वो गलतियाँ आप मत करना। वो गलतियाँ आप करोगे तो आपके हाथ से कॉलेज जा सकता है। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान रखना। और कुछ आपको क्वेरी लगे नीचे आप अपनी रैंक और वो कैटेगरी आप कमेंट कर सकते हैं। नीचे मैंने कमेंट सेक्शन के सारे आंसर मैं लास्ट वीडियो में किया था, इस वीडियो में भी मैं करूँगा। और कुछ आपको क्वेरी हो आप मुझे कॉल कर सकते हैं। और काउंसलिंग वाले बैच में हम ये भी चीज़ कर रहे हैं कि हमने काउंसलिंग वाला जो पेड बैच है CMP का, हमने सारे NLUs के जो बच्चे वहाँ पढ़ रहे हैं उनको वहाँ ऐड कर रखा है, क्योंकि फर्स्ट लिस्ट में जो अलॉट होगा कॉलेज वो ज़रूरी नहीं आगे भी रहेगा। मुझे पटियाला मिला था, फिर लखनऊ मिला, फिर बीच में हो सकता है कि सर लखनऊ के बाद मैं आगे जाऊँ ना जाऊँ। वहाँ ग्रुप पे हर कॉलेज के मेंटर होंगे, उनसे पूछो, उनसे उनसे पूछना प्लेसमेंट, उनसे डाटा पूछना, लास्ट ईयर के बच्चे कितने प्लेस हुए, फैकल्टी कैसी है, क्राउड कैसी है, एनवायरनमेंट कैसा है, एकेडमिक, सारी चीज़ें पूछना। कॉलेज जा रहे हो, हम अमेजन पे दस बार रिव्यू देखते हैं छोटा सा प्रोडक्ट लेने के लिए, पचास सौ दो हज़ार पचास हज़ार का प्रोडक्ट लेने के लिए, ये हम पाँच साल का कैरियर डिसीजन ले रहे हैं। बिना सोचे मत चले आना, एक रैंडम डिसीजन मत ले लेना। I think कल मैं ग्रुप पे देख रहा था, किसी बच्चे ने मुझे भेजा कि सर सेवेंटी थ्री मार्क्स हैं मेरे, सीनियर पटना मुझे मिलेगा नहीं मिलेगा, ईबीसी कैटेगरी। मैंने कहा हंड्रेड परसेंट मिलेगा। मैंने कैसे कह दिया, एक मिनट लगा मुझे, क्योंकि मेरे दिमाग में मुझे पता था लास्ट ईयर ईबीसी कैटेगरी में सिक्स थाउजेंड रैंक तक एडमिशन हुए थे। सिक्स थाउजेंड रैंक का मतलब होता है फिफ्टी फाइव मार्क्स, फिफ्टी से फिफ्टी फाइव मार्क्स। आपके तो सेवेंटी थ्री हैं, कट ऑफ बढ़ेगा सिक्सटी होगा, सिक्सटी टू, सिक्सटी फाइव होगा। और उसी जगह पे उसने किसी एक फैकल्टी से पूछा होगा, not to tell the name of the coaching, they said कि भूल जाओ, इतने कम पे नहीं मिलता है, सेवेंटी फाइव से नीचे नहीं मिलेंगे नहीं। I can guarantee you, जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, ट्वेंटी फोर वाले हैं, फिफ्टी से सेवेंटी मार्क्स है ना, आपके आठ दस कॉलेज हैं, ये जरूर मिल सकते हैं। कंडीशन सिंपल है, वैकेंसी में आप अप्लाई करें और वैकेंसी का अपडेट के लिए CMP का काउंसलिंग बैच को ज्वाइन करें। Thank you so much for watching this video. Please subscribe करें इस चैनल को, and thank you, we have touched five thousand subscriber with all your help. इसको हम टेन थाउजेंड तक टारगेट करते हैं, बिकॉज आगे इस चैनल पे काफ़ी सारे इन्फॉर्मेटिव और काम की वीडियोज़ आने वाले हैं। ज्वाइन करिए, सब्सक्राइब करिए और लाइक शेयर और with share with everyone who are in need of this video at this point of time. Thank you so much, bye bye, take care, शब खैर।